Hello everyone, good morning. So आज हम डिस्कस करेंगे 18 जनवरी के करंट अफेयर। सो देखते हैं आज के करंट अफेयर में हम क्या जो है हमारे क्वेश्चंस रहते हैं और इस वीडियो को लेकर आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है डॉक्टर विपिन गोयल। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे जो है डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ और जितनी भी यूट्यूब की क्लासेस होती हैं और प्लस जितनी भी अन्य जानकारी होती है मेरे पेड कोर्सेज की, मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर कर देता हूं। और यहाँ पे मेरे साथ जो है एक लाख ग्यारह हज़ार बच्चे जब प्लस मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी आप फॉलो कर सकते हो डॉक्टर विपिन गोयल के नाम से। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, तो first is the ten thousand M C Q course, दूसरा हमारा जी एस कोर्स आता है। Ten thousand M C Q course के अंदर आपको एक कूपन कोड लगाना है विपन टेन, विपन टेन, तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। इसके अंदर हमने चैप्टर वाइज जो है प्रॉपर तरीके से एम सी क्यू डिस्कस किए हैं, डिटेल में, में हर चैप्टर को हर टॉपिक को लेके क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं। और जी एस कोर्स के अंदर जो है हमारा पूरा का पूरा जो है आपका थियरी कोर्स है और थियरी के अंदर हमने टॉपिक को डिस्कस किया हुआ है बहुत डिटेल में। तो आप इन कोर्सेज को परचेज कर सकते हो कहाँ पे, study iq ऐप पे। तो करना क्या है आपको, study iq की ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी। जैसे आप study iq की ऐप डाउनलोड करते हो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज। होम पेज के बाद यहाँ पे दिखेगा आपको best selling courses. Best selling course के साथ दिखेगा आपको व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे ही आप दबाते हैं तीसरे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एम सी कोर्स और चौथे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा जी एस कोर्स। तो आप इन कोर्सेज को परचेज कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हो। ठीक है, तो चलते हैं आगे आज के क्वेश्चन में। तो देखिए जी क्वेश्चन क्या कहता है, जो बीसीसीआई के रिप्रेजेंटेटिव हैं, बीसीसीआई के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं कहाँ पे, आईसीसी की बोर्ड मीटिंग्स के अंदर, तो वो कौन है। देखिए अदरवाइज़ तो जो है हमारे बीसीसीआई के प्रेसिडेंट करते हैं और बीसीसीआई के इस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है आपके, दैट इज़ सौरव गांगुली। लेकिन सौरव गांगुली की, की जो तबीयत है अभी ख़राब है, तो जिसके कारण जो है इस कमेटी के, इस आईसीसी की बोर्ड की मीटिंग के रिप्रेजेंटेटिव कौन हुए हैं, that is Jay Shah. Answer इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा। Jay Shah is the correct answer. और जय शाह जो हैं हमारे जो ऑफिशियली रिप्रेजेंटेटिव हैं बीसीसीआई की तरफ से आईसीसी बोर्ड मीटिंग के अंदर, तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, सी ऑप्शन। और जय शाह कौन है, secretary of the B BCCI के हैं, बीसीसीआई के जो हैं आपके सेक्रेटरी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। राजीव शुक्ला अभी हाल ही में अपॉइंट किए गए थे आपके बीसीसीआई के जो है वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए थे। और बीसीसीआई की जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके हेडक्वार्टर इज मुंबई, 1928 के अंदर ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। और one more question is is there ICC, ICC के जो चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है, ग्रेग बार्कले, जो हाल ही में अपॉइंट किए गए थे, ग्रेग बार्कले। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। कौन सी कंट्री ने ऑर्गेनाइज किया था चौथा एडिशन किसका, वन प्लैनेट समिट का। वन प्लैनेट समिट का चौथा एडिशन किसने जो है ऑर्गेनाइज किया, ये किसने किया, that is the France. France is the correct answer, D option. और ये जो है एम कर रहा है बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए। बायोडाइवर्सिटी का मतलब जैविक विविधता को जो है बचाने के लिए जो है ये जो आई मीन से एम कर रहा है। और ये जो समिट हुआ है ये यूएन प्लस वर्ल्ड बैंक द्वारा करवाया गया है। और इस समिट का जो थीम था that is let's act together Let's act together for nature, let's act together for nature, this was the theme, this is important one, ठीक है। और ये जो है इनॉग्रेट किसने किया था? यूएन के सेक्रेटरी जनरल जिनका नाम क्या है? एंटोनियो गुटेरेस। एंटोनियो गुटेरेस के जो है इनॉग्रेशन इन्होंने किया था। और प्लस एक चीज़ आपको बता दूं, वर्ल्ड बैंक के चीफ भी इसमें इन्वॉल्व थे, that is David Malpass. David Malpass जो हैं ये भी इनॉग्रेशन में शामिल थे। और फ्रांस की, फ्रांस के आपके president that is called Emmanuel Macron, Emmanuel Macron ये भी आपके शामिल थे इस इनॉग्रेशन के अंदर। In Emmanuel, it's called Emmanuel Macron, Emmanuel Macron, ठीक है, ये आपको याद रखना है। And so this was the जो है समिट फ्रांस के अंदर। और इसका जो मेन उद्देश्य है मैंने आपको बता दिया था कि बायोडाइवर्सिटी को बचाना, जैविक विविधता को बचाना, खास करके टेरेस्ट्रियल और आपका मैरीन इकोसिस्टम को, पर जो है आपका पारिस्थितिकी तंत्र को बचाना, एग्रो इकोलॉजी के लिए प्रमोशन करना, और आपकी जितनी भी बायोडाइवर्सिटी है उसको बचाना, फंडिंग करना, स्पीशीज़, ह्यूमन हेल्थ, इन सब चीज़ों का बचा के रखना। फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस। पेरिस किसके हेडक्वार्टर हैं? यूनेस्को के। और यूनेस्को के साथ साथ OECD के भी हेडक्वार्टर हैं, organisation for economic cooperation and development के। और पेरिस हो गया, फ्रांस के प्रेसिडेंट मैंने आपको बता दिया। और इनकी जो करेंसी है वो डेट इज़ यूरो। और इनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है जीन कास्टेक्स, जीन कास्टेक्स, ठीक है, ये प्राइम मिनिस्टर का नाम है, ये हाल ही में अपॉइंट किए गए थे। Answer is D option. Henley passport index 2021 के अंदर जो है इंडिया का रैंक कितना है? तो इंडिया का जो रैंक आया है वो आया है एटी फिफ्थ, एटी फिफ्थ, ठीक है, ये 2020 की है। और इंडिया का जो रैंक 84 था किसमें? 2020 की रिपोर्ट में, ये ध्यान रखना, ये 2020 की रिपोर्ट है उसमें 84 था और 21 की उसमें कितना आया है हमारा, एक रैंक पीछे एटी फिफ्थ रैंक हमारा आया है। और ये जो, जो रिपोर्ट होती है ये कौन किसने दी है? That is Henley and partner, Henley and partners, Henley and partners, clear. और किसके साथ मिलके? आई ए टी ए के साथ मिलके। This is international air transport association, international air transport association, इसके द्वारा जो है ये डेटा प्रोवाइड किया गया है। और इंडिया का रैंक है eighty fifth among the one one zero country, एक सौ दस कंट्रीज के बीच में इंडिया का रैंक ये है। और बात करते हैं यहाँ पे इंडेक्स के अंदर की, जो हमारे जापान है, जापान नंबर वन आया है, जिसने मोस्ट पावरफुल पासपोर्ट इंडेक्स इनका आया है, लगातार तीसरी साल से, तीन साल से जो है जापान नंबर वन पे आ रहा है। और सिंगापुर जो है आपका दूसरे नंबर पे है, सिंगापुर दूसरे नंबर पे है, साउथ कोरिया तीसरे नंबर पे है, और साउथ कोरिया के साथ एक देश और भी है जर्मनी, ये दोनों जो हैं आपके तीसरे नंबर पे देखने को मिलते हैं। और सबसे वर्स्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो सबसे वर्स्ट है आपका अफगानिस्तान, सबसे वर्स्ट रैंक आया है अफगानिस्तान का, दिस इज़ इंपॉर्टेंट वन.
और मैंने आपको बताया था यहाँ पे I A T A that is International Air Transport Association, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। मॉन्ट्रियल किसके हेडक्वार्टर और हैं, आई ए ई के, सॉरी आई सी ए ओ के, that is called International Civil Aviation Organisation के। और मॉन्ट्रियल एक प्रोटोकॉल हुआ था 1987 के लिए जो ओजोन को, ओजोन होल के लिए था कि ओजोन को ये जो होल हो रहा है ग्रीन हाउस गैसेस के कारण उसको बंद करने के लिए। और जो बात है आई ए टी ए की 1945 में बना था और William M Walsh, William M Walsh, William M Walsh जो हैं इसके एसोसिएशन लीडर हैं। और दैट्स इट, ठीक है। तो अब, अब बात कर सकते हैं हम हेंसले एंड पार्टनर्स की। हेंसले एंड पार्टनर के जो सीईओ हैं इनका नाम क्या है, that is Jörg Stephen, Jörg Stephen इनका नाम है। तो आंसर इसमें eighty fifth is the correct answer. इस बुक के ऑथर कौन है, that is the the population myth Islam family planning and politics in India. इस बुक के ऑथर कौन हैं, इस बुक के ऑथर हैं S Y Qureshi. S Y Qureshi इनका नाम है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और ये एस वाई कुरैशी जो हैं फॉर्मर जो हैं हमारे इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं पुराने, ठीक है। और इनका जो इस बुक के अंदर जो लिखा गया है, इस बुक के अंदर लिखा हुआ है कि काफ़ी लोगों का मानना है कि जो इस्लाम है वो फैमिली प्लानिंग के अगेंस्ट है, इस्लाम जो है आपका मुस्लिम रेट ऑफ ग्रोथ को बढ़ा रहा है, इस्लाम जो है आने वाले टाइम में जो है पॉलिटिकल पावर्स कैप्चर कर सकता है। इन चीज़ों को देख के जो है ये मिथ को दूर किया गया है इस बुक के अंदर। और इस बुक को जो है एस वाई कुरैशी जी ने किया है और इसको पब्लिश किसने किया है, that is called Harper's Collins ने। हार्पर्स कॉलिन इंडिया ने जो है इसको, हार्पर कॉलिन्स इंडिया ने इसको जो है पब्लिश किया है। This is important one, answer is A. कौन सी स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है new flagship rocket H three in two thousand twenty one? H three rocket किसने किया है, that is by the JAXA. JAXA ने किया है, that is Japan Aerospace Exploration Agency ने इसको लॉन्च किया है ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी के साथ करके। और ये जो है आपका एक न्यू फ्लैगशिप जो है आपका रॉकेट है जो एम करता है आपकी higher cost performance, flexibility, reliability के लिए इसको जो है एम करता है। This is important one. So JAXA is the correct answer, JAXA. इसका थीम क्या है नेशनल यूथ फेस्टिवल 2021 का? नेशनल यूथ 2021 का जो थीम है वो क्या है, that is युवा उत्साह नया भारत का, युवा नया उत्साह नए भारत का। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ए ऑप्शन। और ये जो नेशनल यूथ डे होता है हमारा कब होता है, 12 जनवरी को, और स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। और जो ये दिन एम हमें करता है कि जो इंडिया है, इंडिया के जो लोग हैं वो बेटर पर्सन बने और नई ऊंचाइयों को छुएं। और 2021 वाला जो है आपका वो वन फिफ्टी एट्थ बर्थ एनिवर्सरी थी हमारे स्वामी विवेकानंद जी की। जनवरी इक्कीस को, जनवरी 12 को जो है इनका जो है दैट इज़ बर्थ हुआ था, कहाँ पे, कैलकाटा के अंदर, कैलकाटा के अंदर, वेस्ट बंगाल के अंदर हुआ था। और 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे डिक्लेयर कब किया गया था, 1984 के अंदर, 1984 के अंदर। और 1985 से हमने ये दिन सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया था। और ये वन फिफ्टी एट्थ जो है आपकी बर्थ एनिवर्सरी थी। This is very very important question, clear.
और ये जो नेशनल यूथ फेस्टिवल था ये ट्वेंटी फोर्थ नंबर का था, twenty fourth national youth festival था। This is again very important, ठीक है। और जो 16 जनवरी को बात करते हैं, 16 जनवरी को इसकी क्लोजिंग सेरेमनी कहाँ पे हुई? न्यू दिल्ली के अंदर। और दैट्स इट। तो ये आपको याद रखना है, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Clean Bindu Sagar initiative जो है कौन से राज्य ने इसका प्रोग्राम स्टार्ट किया? क्लीन बिंदु सागर इनिशिएटिव ये किसने किया था? उड़ीसा ने। उड़ीसा ने इसका जो है इनॉग्रेशन किया। और स्टेट गवर्नमेंट उड़ीसा प्लस जो है ministry of petroleum and natural gas, petroleum and natural gas की मिनिस्ट्री ने इसको जो है हाथ मिला के दोनों ने गवर्नमेंट ने इनको स्टार्ट किया। और इसके अंदर जो है आपकी जो बिंदु सागर है आपका, बिंदु सागर लेक क्लीनिंग प्रोजेक्ट जो है बेसिकली जो है एक सी एस आर इनिशिएटिव है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इनिशिएटिव है किसका? That is Indian Oil Corporation Limited का और I institute of institute of chemical technology का और इंडियन ऑयल कैंपस का। This is very important, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ मैं, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का और किसके साथ पार्टनरशिप करी है? Indian Institute of Chemical Technology and Indian Oil Campus Bhubaneswar के साथ। तो इन्होंने मिलके जो है ये सारा काम किया है। और इसके अंदर जो है I O C L that is Indian Oil Corporation Limited जो है सत्तर लाख रुपया जो है खर्च करने वाला है और इस तरीके से जो है ये इस हेरिटेज साइट को जो है मेंटेन करेगा। This is important one. Orissa की बात करते हैं तो उड़ीसा के अंदर जो है कैपिटल इज़ भुवनेश्वर और इसके सी एम का नाम है क्या? नवीन पटनायक और गणेशी लाल जो है यहाँ के गवर्नर का नाम है। और उड़ीसा के अंदर चिलिका लेक भी है और अंशुपा, अंशुपा लेक भी देखने को मिलती है, दैट इज़ कॉल्ड इस कांजिया लेक, तंपरा लेक, ये भी सारी लेक्स देखने को आपको मिलती हैं यहाँ पे। और इसके अलावा जो है यहाँ पे सिमलीपाल नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है, भितरकनिका नेशनल पार्क है, नंदन कानन नेशनल पार्क देखने को मिलता है और सिमलीपाल टाइगर रिजर्व भी है, सतकोसिया टाइगर रिजर्व है यहाँ पे और सुना बेदा टाइगर रिजर्व भी है यहाँ पे, सुना बेदा टाइगर रिजर्व भी है यहाँ पे। तो आंसर इसमें Orissa is the correct one. Shashi Kumar Madhusudan Chitre जो है इनका नाम है, ये हाल ही में इनका देहांत हो गया है। ये कौन है? ये हमारे देश में एस्ट्रोफिजिस्ट थे, astrophysicist. This is very very important question. और एट्टी फोर्थ, एट्टी फोर ईयर के थे, इनका हाल ही में देहांत हुआ मुंबई के अंदर। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। ऑफिशियल ब्रांड मैस्केट जो है Tata power Delhi distribution limited का किन्हें अपॉइंट किया गया है ब्रांड मैस्केट? तो ये जो है ये है रोशनी। सो आंसर इसमें ब्रांड मैस्केट इज रोशनी, ताकि जो है आपके कंज्यूमर को वेरियस टॉपिक्स के ऊपर जो है हम इंफॉर्मेशन जो है दे सकें, डिजिटली प्लेटफॉर्म के ऊपर इंफॉर्मेशन हम प्रोवाइड कर सकें। और ये जो मैस्केट है आपका ये प्रॉपर तरीके से अटेंशन को जो है ग्रैब करता है, ऑडियंस की अटेंशन को ग्रैब करता है और प्रॉपर तरीके से जो है आपका कनेक्ट करता है, हर लोगों के, हर लोगों के ग्रुप को कनेक्ट करता है। So this is very important question. और Tata power Delhi distribution limited के जो सीईओ हैं उनका नाम क्या है? That is Ganesh Srinivasan.
गणेश श्रीनिवासन इनका नाम है। क्लियर? सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी जो जो भी अपडेट्स होते हैं, कुछ भी अपडेट्स होते हैं आपको प्रोवाइड करने, पीडीएफ लेक्चर की जानकारी, जितने भी यूट्यूब की क्लासेस होती हैं वो मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर करता हूँ डॉक्टर विपिन गोयल के नाम से। प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं डॉक्टर विपिन गोयल के नाम से। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand M C Q course, जिसके अंदर हमने चैप्टर वाइज प्रॉपर तरीके से एमसीक्यू डिस्कस किए हैं डिटेल में, और इसके अंदर आपको एक कूपन कोड लगाना है विपिन टेन, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। दूसरा हमारा कोर्स है जीएस कोर्स, जिसके अंदर आपको कूपन कोड लगाना है वी आई पी फाइव हंड्रेड, तो ये हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है, तो आप इन कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। तो इन कोर्सेज को परचेज करने के लिए करना क्या है, आपको study iq की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आप study iq की ऐप डाउनलोड करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, best selling course के साथ दिखेगा व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे ही आप दबाओगे तीसरे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और चौथे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा जीएस कोर्स। तो आप इन कोर्सेज को परचेज करके प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हो। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.